थिक हो गें है यह दो प्लेज अधिन मैं बैठने गूलेता है आप अधिन ने प्लीच आपको दद्यवाद करके स्विरू करू बहुत बहुत धन्यवाद, आपका प्यार अजरा मर रहे हैं, प्लीज प्लीज प्लीज, प्लीज, आज हजी के इतने सालों के बाद, गरीब के घर में भी जब रोशनी होती है, तो उसकी खुशियां, देश की खुशियों को ताकत देखे, चूले के धुए से, जलती हुई आँखों के साथ काम करने वाली मा को, गरीब मा को, और जिस देश में, घर में गैस कनेक्शन हो, यह स्टेटर सिंबॉल बन चुका था, उस देश में, गरीब के घर में गैस का कनेक्शन हो, धुए वाले चुले से मुक्ती हो, तो उसका आनन्द कुछ और ही होता है, हमारी मातना है बहने उनका पूरा स्टेश प्लेश, प्लेश तला, प्लेश बेटिये, आपको मैंने प्रयाप मोका दिया, तरीका ठीक नहीं है दादा, दादा को बीच-बीच में मोका देना चाहिए, क्योंकि दादा उमर के इस पड़ाओं में भी बजपना का मज़ा लेते रहते हो, आज गरीब का बैंक में अपना खता हो, आज बैंक जा गए बिना गरीब भी अपने टेलिफॉन से बैंक के खाते का उप्योग करता हो, सरकार के द्वारा दिये गई राशी, सीधी डारेक बेनिफिट ट्रांसफर के तहत उसके खाते में पहुंचती हो, अगर आप जमीन से जुड़े हुए होते हैं, अगर आप जनता के बीच में रहते होते हैं, तो जुरूर ये चीजे नजर आती है, दिखाई देता है, लेकिन दुर्भागे ये हैं कि आप में से बहुत लोग ऐसे हैं, जिनके सुई, काटा, 2014 में अटकाफ हुआ है, और उसे वो बाहरी निकल नहीं पाते हैं, और उसका नतीजा भी आपको भुगतना पड़ा है, आपने जो अपने आपको एक ऐसी मानसिक अवस्था में बांद के रखा है, देश की जनता आपको पहचान गई है, कुछ लोग पहले पहचान गए, कुछ लोग देल से पहचान गए, और कुछ लोग आने वाले समय पहचानने वाले हैं, आप देखिए आप, जब इतना सारा लंबा उपदेश देते हैं, तब भूल जाते हैं, परचान साल तक कभी आपने भी देश में, यहां बैठने का सोभाई के प्रात्त किया था, और क्या तारण है, कि आप सोच नहीं पाते हैं, अब आप देखिए, नागा लेंड के लोगों ने, आखरी बार, 1991 में, कॉंग्रेस के लिए वोट किया था, करीब 24 साल हो गए, ओडिसा ने 1995 में, आपके लिए वोट किया था, सिरफ 27 साल हो गए, आपको बहां एन्ठी नहीं भी, गोवा में, 1994 में, पून भहुमत के साथ आप जीते थे, 28 साल हो गए गोवा ने आपको स्विकार नहीं किया पिछली बार 98 में 88 में त्रिपुरा में वहाँ की जन्ता ने वोट दिया था 34 साल पहले त्रिपुरा में कॉंग्रेस का हाल है UP, बिहार और गुजरात आखिर में 1985 में 1985 में करीब 37 साल पहले आपके लिए वोट किया था पिछली बार पस्चिम मंगाल में वहाँ के लोगों ने 1972 में करीब 50 साल पहले आपको पसंद किया था तमिल नारू के लोगों ने तमिल नारू के लोगों ने मैं इसके लिए सहमत हूँ अगर आप उस मर्यादा का पालोन करते हैं और इस जगा का उपयोग न करते हैं और बड़ा दुग्राग है देश का कि सदन जैसी पवित्र जगा देश के लिए काम आनी चाहिए उसको दल के लिए काम में लेने का जो प्रयास हो रहा है और उसके कान जवाब देना हमारी मजबूरी बन जाती है मान्य अद्दग जी मान्य अद्दग जी तमिलनाडू आखिर मैं 1962 में यहने करीब साथ साल पहले आपको मोका मिलाता तेलंगना बनाने का स्रे लेते हैं लेकिन तेलंगना बनने के बाद भी वहाँ की जन्ता ने आपको स्विकार लें किया जार्खन का जन्म हुआ 20 साल हो गए पूर्ण रुप से कॉंग्रेस को स्विकारते नहीं है पिछले दर्वाजे से वो बूसने का प्लियास करते हैं मानिय देख जी सवाल चुनाव नतीजों का नहीं है सवाल उन लोगों की नियत का है उनकी नेक दिली का है कि इतने बड़े लोग तंत्र में इतने साल तक सासन में रहने के बाद देश की जन्ता हमेशा हमेशा के लिए उनको क्यों नकार रही और जहां भी ठीक से लोगों ने रह पकड़ ली दुबारा आपको प्रवेश करने नहीं दिया है इतना सारा होने के बावजुद्भी हम तो एक चुनाव हार जाए ना महिनों ताक नजाने उको सिस्टिम क्या क्या करती है इतना सारा प्रवेश होने के बावजुद्भी ना आपका हंकार जाता है ना आपकी एको सिस्टिम आपके हंकर को जाने देती है इस बारा दिरंजन जी बहुत सारे शेर सुना रहे थे चलिए मोका मैं भी ले लूँ और जब अहंकार की बात मैं कर रहा हूँ तब तो मुझे कहना ही पड़ेगा वो जब दीन को रात कहे तो तुरंत मान जाओ वो जब दीन को रात कहें तो तुरंत मान जाओ नहीं मानोगे तो वो दीन में नकाब ओड लेंगे जर्रत हुई जर्रत हुई तो हकिकत को थोड़ा बहुत मरोड लेंगे वो मगरूर है खुद की समझ पर बे इंतहा उन्हें आइना मत दिखायो इन्हें आइना मत दिखायो वो आइने को भी तोड़ देंगे प्लेश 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 आदनिया देख जी आज आदि का अमरित महोर्स आज़ादी के 75 वर्ष में आज़ देश आज़ादी का अमरत महुत्सों मना रहा है और देश अमरत काल में प्रवेश कर रहा है आज़ादी के इस लड़ाई में जिन जिन लोगों ने योगदान किया वो किसी दलके थे या नहीं थे इन सबसे परेउट करके देश के लिए जीने मरने वाले लोग देश के लिए जवानी खपाने वाले लोग यहर किसी को समरन करने का पुन्य समरन करने का आउसर है और उनके सपनों को याद करते हुए कुछ संकल्प लेने का आउसर है आदरिनिय अदक जी हम सब संस्कार से स्वभाव से व्यवस्ता से लोकतंत्र के प्रतिवद्ध लोग है और आज से नहीं स्द्यों से है लेकिन ये भी सही है आलोचना ये जीवन्त लोकतंत्र की जीवन्त लोकतंत्र का एक आभूशन है लेकिन अंद विरोध ये लोकतंत्र का अनादर है सबका प्रयास इस भावना से भारत ने जो कुछ हासिल किया है अच्छा होता उसे खूले मन से स्विकार किया गया होता उसका स्वागत किया जो होता उसका गवरोगान करते बीते दो सालों में सो साल का सबसे बड़ा वैश्विक महामारी का संकट पूरी दुनिया की मानुवजाद जेल रही है जिन्होंने भारत के अतीत के आधार पर ही भारत को समझने का प्रयास किया उन्होंने उनको तो आसंका थी कितना बड़ा विशाल देश इतनी बड़ी आबादी इतनी विविदताया ये आदतें ये स्वभाव शायद ये भारत इतनी बड़ी लड़ाई नहीं लड़ पाएगा भारत अपने आपको बचा नहीं पाएगा यही उनकी सोच थी लेकिन आस्थिती क्या है मेड इंडिया कोविटी के कोविड वक्षिन दुनिया में सबसे प्रभाविद आज धारत शत्व प्रतीशत पहली डोश इस लक्ष को के नीकट करीकरी पहुँच रहा है और लगभग अस्थि प्रतीशत सेकंड डोश उसका पड़ाव भी पूरा कर दिया है मन्य अद्धिक जीन खें करोना एक वैश्विक महामारी थे लेकिन उसे भी दलगत राजनीती के लिए उप्योग में लाए जाओं क्या यह मानवता के लिए अच्छा है मैंने तो किसी का नाम नहीं दिया कोई भी टूपी पहन लेने के गया जरोते जी लेकिन जब आप खड़े ही गोए तो आप मैं नाम दे करके बोलना चाहता हूँ अब आप खड़े ही हो गए हैं तो मैं नाम दे करके बोलना चाहता हूँ इस कोरोना काल में कॉंग्रेस ने तो हद कर दी पहली लहर के दौरान भूप आपको प्रेस् इसलस्ती पर में भूख लिए कि यह बायारि उसलस्य हुअ प्रेस्त प्रेस्ट बैठिए यह तरीका ठीचनी और आपको मैंने प्रेयाब थैस्टक ऺ्थे दिसे प्रीच फ्रूस्ट क्छाव समोओं यें दूख कि मैं ए-खिको दिधो है है माने अग्जाजी अभी तो मैंने सिर्फ इतना का हद कर दी पहली लहर के दोराँ आपको मैंने पेस जब लॉकडाउन का पालन कर रहा था जब डुनिया भर के लोगों को सला देता था सारे हेल्थ एक्सपर्ट कह रहे थे कि जो जहां है वही पर रुके सारी दुनिया में यह संदेज दिया जाता था क्योंकि मनुश्य जहां जाएगा अगर वो कोरोना से संक्रमित है तो कोरोना साथ ले जाएगा तब कॉंग्रेस के लोगों ने क्या किया मुंबई के रेलवे स्टेशन पर खड़े रह करके मुंबई छोड़ कर जाने के लिए प्रोचाइद करने के लिए मुंबई में स्रमीकों को टिकर दिया गया मुफत में टिकर दिया गया लोगों को प्रेरित किया गया कि जाओ महराष्ट का महराष्ट में हमारे पर जो बोज आए वो जरा कम हो और जाओ तुम उत्तपजेश के हो तुम बिहार के हो जाओ बहा कोरोना ठालाओ आपने आपने ये बहुत बड़ा पाप किया महाफरा तफरी का माहोल खड़ा कर दिया आपने हमारे स्त्रमिट भाईयो बैनों को अनेक परेशानियों में दखेल दिया और मान दिये दिग जी उत समय बिल्ली में ऐसी सरकार थी बिल्ली में ऐसी सरकार थी जो है उत सरकार ने तो जीप पर माईक बांद करके दिल्ली की जुगी जोपणी में गाड़ी घुमा करके लोगों को कहां संकत बड़ा है भागो गाउ जाओ गर जाओ और दिल्ली से जाने के लिए बसें दी आदे रस्ते छोड़ दिया और समी को को लिए अनि एक बुसिबते पैदा की और उसका कारण हुआ के यूपी में उत्राघंड में पंजाम में जिस कोरोना की इतनी गती नहीं थी इतनी तिवरता नहीं थी इस पाप के कारण कोरोना ने वहाँ भी अपनी लपेट में ले लिया मान्य अद्ध जी ये कैसी राजनिती है मानव जात पर संकट के सबए ये कैसी राजनिती है ये दल का तुराज लीती कब तक चलेगी आदेने अज्ड़क जी कॉंग्रेस के इस आचरण से सिर्म नहीं नहीं पूरा देश अचंबित है दो साल से देश सो साल की सबसे बड़े संकट से मुकाबला जूज कर रहा है कुछ लोगों ने जिस प्रकारता वेवार किया देश उसे सोच में पड़ गया है क्या ये देश आपका नहीं है क्या देश के लोग आपके नहीं है क्या उनके सुख जुख आपके नहीं है इतनी बड़ी संकट आया कई राजनितिक दल के नेता जरा आत्मने रिख्षन करें कितने राजनितिक दल के नेता जो जनता के माने हुए नेता अपने आपको मानते हैं उन्होंने लोगों को रिक्वेस्ट की हो अपील की हो वै कोरोना का एक ऐसा संकट है अब मास्क पहनो हाद धोना रखो दोगच की धुरी रखो कितने नेता है क्या ये बार बार देश की जन्ता को अगर कहते तो उसमें कोई BJP की सरकार को क्या फाइदा होने वाला था मोदी को क्या फाइदा होने वाला था लेकिन इतने बड़े संक्ट में भी इतने बड़े संक्ट में भी इतना सा पवित्र काम करने से भी चुक गए आज लिए मानियक जी कुछ लोग हैं उनको ये इंतजार था कि ये कॉरोना वाइरस मोदी की छबी को चपट में ले लेगा बहुत इंतजार किया और कॉरोना ने भी आपके धहरिये की बड़ी खसोटी की है आए दिन आप लोग औरों को नीचा दिखाने के लिए मात्मा गांदी का नाम लेते हैं मात्मा गांदी की स्वदेशी की बात इसको बार बार दोहराने में हमें कौन रोपता है अगर मोदी वोकल फोर लोकल कहता है मोदी ने कहा इसलिए शब्दों को छोड़ दो भई लेकिन क्या आप नहीं चाहते हैं देश आत्मन निर्फर बने जिस मात्मा गांदी के आदर्शों की बात करते हैं तब भारत में इस अभियान को ताकत देने में जूरने में आपका क्या जाता था उसका नेतरुद्वा आप लीजिए मात्मा गांदी जी किया स्वदेश के निर्णे को आगे बढ़ाएगे देश का बला होगा और हो सकता है आप मात्मा गांदी के सपनों को सच होते देखना नहीं चाहते हैं माने दक जी आज पूरी दुनिया योग के लिए एक प्रकार से कोरोना में तो योग ने दुनिया भर में जगा बना लिगी दुनिया भर में कौन हिंदुस्तानी होगा जिसको योग के लिए गर्वन हो आपने उसका भी मजाक उड़ाया उसका भी भुरोध किया अच्छा होता आप लोगों को कहते भई संकट में घर में है ये योगा कीजिए आपको फाइदा होगा क्या नुक्साम था फिट इंडिय दलों के छोटे-छोटे युवां मंच होते हैं अगर हम समने मिल करके अगर इस फिंट इंडिया के द्वारा देश की युवां शक्ति को इस सामर्थ की तरफ आगे बढ़ने के लिए कहते लेकि उसका भी मुग्रोध उसका भी उपास यहने क्या हो गया है आपको मुझे सम इतने राज कोई आपको गुशने नहीं दे रहा है मानिय अद्रग जी कभी-कभी मैं यह विशे प्यार से कह रहा हूं नाराज में तो हो जाना है मुझे कभी-कभी मानिय अद्रग जी कि विचारा आता है उनके बयानों से उनके कायरकमों से उनके कर्तूत्वों से जिस प्रकार से आप बोलते हैं, जिस प्रकार से मुद्दों से जुड़ते हैं, ऐसा लगता है कि आपने मन बना लिया है, कि सो साल तक सत्ता में नहीं आना है. कोई ऐसा नहीं करता जी, थोड़ी सी मैं आशा होती ही, थोड़ा सा भी लगता है, या देश की जनता फिर से फुलहार करेगी, तो ऐसा नहीं करते हैं, और इसलिए खेर अब आपने ही तहीं कर लिया है, सो साल के लिए, तो फिर मैंने भी तहीं या जी कंडी है. माने दगी, यह सदन इस बाप का साक्षिल है, कि कोरोना वैश्विक महमारी से जो बनी स्थित्यां, जो स्थित्यां उत्पन होई, उसको निपटने के लिए भारत ने जो भी रान निति बनाई, उसको ले करके, डे बन से, क्या क्या नहीं कहा गया, किस किस ने क्या बोला, आज वो खुद देखेंगे तो उनको हैरानी हो जाए कि ऐसा कैसे बुलवा लिया, किस ने बुलवा लिया, पता नहीं क्या बोलती है हम लोग, दुनिया के और लोगों से बड़ी-बड़ी कॉन्फरेंस कज गई, ऐसी बाते बुलवाई गई, ताकि पूरे विश्व में भारत बद्लाम हो, खुद को ठीके रहने के लिए, आर्थिक आयोजन को भारत कैसे चल रहा है, माई गॉड, क्या कुछ कहा रहा है, बड़े-बड़े पंडीतों ने कहा कहा, पूरी आपकी एको सिस्टिम लग गई थी, हम जो भी समझ ने थे, भगवान ने जो समझ दी थी, लेकिन समझ से ज़्यादा समरपन बहुत बड़ा था थी, और जहां समझ से समरपन ज़्यादा होता है, वहाँ देश और दुनिया को अरपन करने की ताकत भी होती है, और वो हमने करके दिखाया है, और जिस रास्ते पर हम चले, आज, आज विश्व के अर्थ जगत के सभी ज्याता इस बान को मानते हैं, कि भारत ने जिस आर्थिक नीतियों को लेकर इस कॉरोना कालखन में अपने आपको आगे बढ़ाया, वो अपने आपने के उधार नहीं है, और अलुभाव भी हम करते हैं, हमने देखा है, माने जी भारत आज दुनिया की, माने जी भारत आज दुनिया की जो बड़ी कॉनामिज है, उसमें सबसे तेजी से विक्सित हो रही बड़ी अर्थिववस्ता है, माने जी इस कोरोना कालखेंड में भी हमारे किसानों ने रेकॉर्ड पैदावर की, सरकार ने रेकॉर्ड खरीदी की, दुनिया के अनेक देशों में जहां खाने का संकट पैदा हुआ, और आपको पता होगा, सौ साल पहले जो आपदाई थी, उसके जो रिपोर्ट है, उसमें ये बात कहीं गई है, कि बिमारी से मरने वालों की जैसे तादाद है, वैसी भूग से मरने वालों की भी बड़ी तादाद है, उस समय के सौ साल पहले की रिपोर्ट में, इस देश ने किसी को भूग से मरने ने दिया, असी करोड से अधिक देश वात्यों को मुक्त राशन उपलब्द कराया, और आज भी करा रहे हैं, मन्य अध्यक जी, हमारा टोट एक्सपोर्ट, हिस्टोरीकली हाइस लकॉर्ड पर है, और ये कोरणा काल में है, कुरूसी एक्सपोर्ट, एतियासिक तरुपे तॉप पर प सब्पर एक्सपोर्ट, नई उचाहितर बढ़ रहा है, मोबाइल फॉन एक्सपोर्ट, अभुत्पुर भुर्द्धी हुई है, डिफेंस एक्सपोर्ट, कईयों को परिशानी हो रही है, यहाद मंदिर भर भारत का कमाल है, कि आज देश डिफेंस एक्सपोर्ट में भी आ रहा है, एप्ली आई और एप्पी आई, मानि अद्धिक जी, ति इन एक्सपोर्ट इक्सपोर्ट अचाहिए, तिस पर ने सद्धार शेप, एक बिट उन्दी ऐत भुड़ी इसके बाद कभी गोंदिट हो गया, एक पर आप चुपीए, आप शॉन दोईए, आप शंद प्लीज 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 एक बिट चुप रहे हैं आपको किसने जाए दी बेटिये मानने सदर्श करने मैंने सभी मानने सदर्शों को प्रयाप्त समय प्रयाप्त अफसर दिया हैं लेकिन मानने सदर्श आपने जब बोला तो मैंने कहा कि कोई भी इस सदन में नेता बोल रहे हैं कोई टिपना टिपनी करेंगे लेकिन आज आप यह उचित विहार नहीं है सदन के नेता बोल रहे हैं सदन की गरिमा को बना रहे हैं यह मेरा आप से आख रहे हैं आपको मैं बो प्लेज दादा आपको मुखर प्लेज प्लेज आप समझेंगे समझाएंगे आप पूरा सुनो सब समझाएंगे सदन में थोड़ी बहुत तोका-टोकी तो आवश्चक होती हैं जरा गर्मी रहती हैं लेकिन जब सीमा के बहार जाता है तो जरा लगता है कि हमारे शाथी ऐसे ह माने अधर जी उनकी पार्टी के एक MP ने चर्चा की शुरुआत की थी और यहां से कुछ छोटा-मोटा नोगजोग चल रहा था और मैं मेरे कमरे से स्क्रीम पर देख रहा था कि हमारे मंत्री प्रहला जी पीशे गए सब को रोका और वहां से चलेंज आई कि अगर हमें रोको गए तो तुम्हारे नेता का यह हाल करेंगे क्या इसी का यह हो रहा है क्या मानिया देख जी मानिया देख जी आप आपने आपको हरे को अपना सियार सुधारने की कोशिस तो करनी चाहिए और मैं मानता हूं जीतना किया है उसे आपका सियार ठीक हो गया है जिन लोगों को रिजिस्टर करना है आपके इस पराक्रम को कर लिया है जी ज्यादा क्यों कर रहे हो इस सत्र में तो कोई आपको निकालने का नहीं मैं आपको गरटी देता हूं ठीक है इस जगा से अरे वे ऐसे ही पच गया हूं मन्य अद्यक जी एफडियाई और एफपी आई का रिकॉर्ड निवेश आज भारत में हो रहा है दिन्यूबल एनर्जी के ख्षेत्र में आज हिंदुस्तान दुनिया के टॉप फाइव कंट्रीज में मन्य अद्यक जी ये सब इसलिए संभव हुआ है कि कोरोना कायन में इतना बड़ा संकट सामने होने के बावजुग भी अपने कर्तविया को निभाते हुए इस संकट के काल में देश को बचाना है तो रिफार्म जरूरी थी और हमने वो जो रिफार्म किये उसका परिणाम है तहाज हम इस तरीके से स्थिति पर आगर पहुँचे मानिय अद्यक जी सहीद आप बेठिये हम द्योग को गलत तरीका है आपका जरूरी सपोर्ट देए ऐसे निचले हमों को प्रक्वियाओं को सरल किया आत्मनिर भर भारत का जो मिशन है उसको हमने चरितात करने के लिए भरपुर कोशिश की यह सारी उपलग्दियां ऐसे हालत में देश ने हासिल की है जब अरांतरी अंतराष्ट इस्तर पर अर्थिक जगत में बहुत बड़ी उथल पातल आज भी चल रही है सप्लाइचेन पुरी तरह चर्मरा गई है लोजिस्टिक सपोर्ट में एक संकट पैदा हुए है दुनिया में सप्लाइचेन की वेज़े से केमिकल फटिलाइजर पर कितना बड़ा संकट आया है और भारत आयात करने पर डिपंडेंट है कितना बड़ा अर्थिक बोज देश पर आया है पूरी विश्व में हालत पैदा हुए है लेकिन भारत ने किसानों को इस पीडा जेनले के लिए मजबूर नहीं किया भारत ने वो सारा बोज देश ने अपने कंदों पर उठाया और किसान को टांसपर नहीं होने दिया है भारत ने फर्टिलाइजर की सप्लाई को भी निरंतर जारी रखाए कोरोना के संकटकाल में भारत ने अपनी खेटी को अपने छोटे किसानों को संकट से बहार निकान दे के लिए बड़े फैसले लिए मैं कभी कभी सोचता हूँ जो लोग जड़ों से कटे हुए लोग है दो दो चार चार पिड़ी से महलों में बैटने के आदत हो गई है वो देश के छोटे किसाने की क्या समझा है वो समझी नहीं पाए उनके अगल वगल में जिन किसानों की उनकी पहुंच थी उससे आगे देख नहीं पाए है और मैं कभी ऐसे लोगों को पूछना चाहता हूँ कि छोटे किसानों के परती आपकी इतनी नफरत क्यों है क्या आप छोटे किसानों के कल्यान के लिए आप रोडे एटकाते रहते हो छोटे किसानों को इस संक्र मेरालते हो मानियत जी अगर गरीबी से मुक्ति चाहिए तो हमें हमारे छोटे किसानों को मजबूत बनाना होगा ग्रामीन अर्थेववस्ता को मजबूत बनाना है तो हमारे छोटे किसानों को मजबूत बनाना होगा अगर हमारा छोटा किसान मजबूत होता है छोटी सी जमिन होगी दो हेक्टर की भूमी होगी तो भी उसको आधुनिक करने का वो प्रयास करेगा नया सिखने का प्रयास करेगा और उसकी ताकत आएगी तो देश की अर्थरचना को भी ताकत मिलेगी और इसलिए आधुलिकता के लिए छोटे किसानों की तरफ ध्यान देने का हमारा प्रयास है लेकिन छोटे किसानों के प्रती जिन लोगों के मन में नफ्रत है जिन्होंने छोटे किसानों के दुखदब नहीं जाना है उनको किसानों के नाम पर अपनी राजनीती करने का कोई हक नहीं बनता है मान्य दग जी इस बात को हमें समझना होगा सेक्रो वर्षों का गुलामी कालखन उसकी जो मानसिक्ता है वो आजादी के 75 साल के बाद भी कुछ लोग बदल नहीं पाए ये गुलामी की मानसिक्ता किसी भी राज की प्रगती के लिए बहुत बड़ा संकट होती है लेकिन मानिय दग जी आज देशका में चित्र देखता हूँ एक ऐसा समुदा है ये ऐसा वर्ग है आज भी वो गुलामी की मानसिक्ता में जीता है आज भी 19-वी सदी के काम उस सोच उनसी में जकड़ा हुआ है और 20-वी सदी के जो कानून है वही कानून उसको कानून लगते हैं मानिय अद्दक जी गुलामी की मान सिक्ता 19-वी सदी का रहन से 20-वी सदी के कानून 21-वी सदी के आकांख्षाय पूरी नहीं कर सकते हैं 21 सजी के अनुकुल हमें बढ़लाव बहुत जरूरी है महने अद्दक जी जिस बढ़लाव को हमने अस्विकार किया उसका प्रणाम क्या है फ्रेट कोरिडोर इतने मनोमंसन के बाद कई वर्षों तक उसके बाद योजना बनी 2006 में प्लानिंग 2006 से 2014 तक का उसका हाल देखिए 2014 के बाद उसकी तेजी आई यूपी में सर्यू नहर परी योजना सब्तर के दसक में शुरू हुई और उसकी लागत सो गुना बढ़ देगी हमारे आने के बाद हमने उस काम को पूरा किया यूपी का अर्जुन डैम प्रियोजना 2009 में सुरी हुई 2017 तक एक तिहाई खर्चा हुआ हमने इतने कम समय में इसको प्रून कर दिया अगर कॉंग्रेश के पास इतनी सब्ता थी इतने सालों तक सब्ता थी तो चार धाम को वो आल बेदर सडकों में परिवेरित कर सकते थे जोड सकते थे लेकिन नहीं किया वौटरवे सारी दुनियां वौटरवे का समत्त है हमारा ही देश था कि हमने वौटरवे को नकार दिया आज हमारी सरकार को वौटरवे पे काम करना रह lag पुरहनी अप्रोच से गौरबपूर के कारखाना बंद होता था हमारे अप्रोच से गौरबपूर का फर्टिलाजर का कारखाना शुरू होता है मानिय अदेजी मानिय अदेजी ये लोग ऐसे हैं जो जमीन से कटे हुए है उसके कारण उनके लिए फाइल की मुमेंट फाइल में से नेचर करके कौन अगला मुलाकाती आएगा उसी के इंतिजार में जो रहते हैं आपके लिए फाइल सब कुछ है हमारे लिए 130 करोर देश्वाश्यों का लाइप महतुत है आप फाइल में खोए रहे हम लाइफ बदलने के लिए जीजान से जिटे उजी लोग है आज उसी का प्रणाव है प्रदान मती ग्रती शक्ती मास्टर प्लान एक वह लिश्चे के प्रोश्च टुक्रों पे नहीं एक आदा का मुहार रहा है रोड बन रहा है फिर बिजनी वा करके खुदाई करता है तो सारी संबसाओं से बहार आ करके हमने डिस्टिक लेवल तक गति शक्ति मास्टर प्लान के दिशा में हम काम कर रहे हैं उसी प्रकार से हमारा देश की विश्यस्ता को देखते हुए है मल्ति मोडलर टांसपोर्ट सिस्टिप उस पर हम बड़ा कि आजाजी के बंगत सबसे तेज गति से ग्रामिट सडके कहीं बन रही है तो इस पांच साल के कालखन में बनी यह मानमे अद्रिक जी नेशना हाइवे बन रहे हैं रेलिवे लाइनों का पिज़्दी करान हो रहा है आज देश नए एरपोर्ट्स हैलिपोर्ट्स और वाटर ड्रॉम का नेटवर्क खड़ा कर रहा है देश के छे लाग से अधिक गाओं में अप्तिक अड़्वाइवर नेटवर्क के लिए काम चल रहा है मानिय अधिक जी यह सारे काम ऐसे हैं जो रोजगार देते हैं जादा से जादा रोजगार इनी कामों से मिलता है आदुनी गिन्स प्रास्ट्रक्टर आज देश की आवश्यक्ता है और अभूतपुर्वन निवेश भी हो रहा है और उसी से रोजगार भी बढ़ना है पिका से गती भी बढ़ना है और इसलिए आज देश उस दिशा में काम कर रहा है मानिय अधिक जी जितनी जादा अर्थ व्यवस्ता ग्रोग करेंगी उतने ही रोजगार के अउसर पैदा होंगे और इसी लक्ष को लेकर के पिछले साथ साल से हमने इन चीजों पर फोकस किया है औ कि हमारा आत्मन दिर्पर भारत अभ्यान मेंनेफेक्टरी हो या सर्विस स्क्रॉड हो हर्ज सक्टर में हमारा उत्पात बढ़ रहا है उत्पादान बढ़ रहा है आज भारत अभ्यान के गःपतव vullर हम आज ग्लोबल व्यव्योचन के हिस्से बन रहे हैं य अपने आप मे भारत के लिए एक अच्छी निशानी है हमारा बड़ा फोकस MSME और टेक्सनाइल जैसे लेबर इंसेंटिव सेक्टरसक में MSME की परिभासा में सुधार MSME की परिभासा में हमने सुधार करके उसको भी नए अवसर दिये हैं अपने छोड़े उद्यों को सुरसित करकने के लिए MSME के लिए सरकार ने इस कोरोना के विकट कांखन में 3,00,00,00 करोड रुपिये की विशेश योजना भी शुरूब की है और उसका लाग हमारे MSME शेक्टर को मिला रहे है और इसका बहुत बढ़िया स्टड़ी SBI ने किया है SBI का स्टड़ी कहता है कि साड़े तेरा लाग MSME इस योजना के करण बरबाद होने से बच गए है SBI का स्टड़ी कहता है 1,5 करोण नोकरिया बची है और करीब 14 प्रतिशत MSME लोन्स के करण NPA होने की जो संभावना थी उससे बच गए है मानिय अद्रजी जो सदसे जमीन पर जाते है वो इसके प्रभाव को देख सकते है विपक्षके भी कई साथ ही मुझे मिलते है कहते हैं कि आप ये स्टड़ी जना ने बहुत बढ़ा लाब किया है MSME सेक्टर को इस संकर की गड़ी में बहुत बढ़ा सहारा दिया है मन यद्रजी उसी प्रकारते मुद्रायोजना कितनी सफल रही हमारी माता है बहने कितनी उस ठेतर में आई है लाखों लोग बिना गारंटी बैंक से लोन ले करके आज अपना स्वर रोजगार के दिशा में आगे बढ़े है और खुद तो करते हैं एक आज दो लोगों को रोजगार भी देते हैं स्वनी दी ओजना स्ट्रीट वेंडर कभी हमने सोचा नहीं पहली बार आजा दिक बात स्ट्रीट वेंडर सो बैंक के अंदर से लोन मिर रा है और हमारा स्ट्रीट वेंडर डिजिटल टांजिक्शन कर रा है और करोर समीकों को लाब मिर आए हमने गरीब समीकों के लिए दो लाद करोर रुपे से ज़्यादा खर्च किये आत्मंदिर्वा भारत रोजगार योजना के तहद हजारों लाभारिशियों के खाते में हमने सीधे पैसे टांस्पर किये मानिय अद्धिक जी इंदुस्ट्री को गती देने बहतर इंफ्रास्ट्रक्टर की बहुत जरूरत होती है पी-एम गती शक्ती नेस्टर प्लांट मास्टर प्लांट यह हमारे लोजिस्टिक कोस्ट को बहुत कम करेगा उसके कारण देश में भी माल सस्ते में पहुँच पाएगा और एक्सपोर्ट करने वाले लोग भी दुनिया के साथ कम्पेटिशन कर पाएगे और इसलिए पी-एम गती शक्ती प्लांट आने वाले दिनों बहुत लाप पारग होने वाला है मन्यद्य जी सरकान ने एक और बड़ा काम किया है नए ग्षेत्रों को, एंट्रेप्रेनेस को उसके लिए हमने ओपन कर दिया है आत्मन निर्भर भारत योजना के तहट, स्पेस, दिफेंस, ड्रॉंस, माइनिंग को प्राइवेट सेक्टर को आज देश के विकास में भागिदार बढ़ने के लिए हमने निमंत्रित किया है देश में एंट्रेप्रेनेस के लिए, बैतल महोल बनाने के लिए, सिंपल टैक्स सिस्ट्रिम की शुरुवात, हजारों कम्प्लाइंसिज, हमारे देश में आतास ऐसी हो हर डिपार्टमेंट, ये लाओ, वो लाओ, ये कागर लाओ, वो नाम लाओ, वो सारा करीब 25,000 कम्प देश के नागरिकों को परिशानी हो रही है, उसको समझें हम लोग, आज़ देश में इस प्रकार के बैरियस हटाए जा रहे हैं, डॉमेस्टिक इंडूस्ट्री को लेवल प्लेफील देने के लिए, एक के बाद एक कदम हम उठाते जा रहे हैं, मानिया दग जी, आज़ द की भी दाता है, तुम्हें सरकार पर ही निर्भर रहना पड़ेगा, तुम्हारी आचा आप अच्छा है, कोई पूरी ने कर सकता है, सरकारी करेगी, सब कुछ सरकार देगी, यह हम लोग ने इतना इगो पाल के रखा था, और उसके कारण देश के सामर्थ को भी चौट नहीं है, देश वाजियों की ताकत अने गुना जादा होती है, वो सामर्थ के साथ अगर संकल्प साथ जुड़ जाते हैं, तो पढ़ना मिलता है, आप देखिए, 2014 के पहले, हमारे देश में सिरफ 500 स्टार्ट अप थे, जब अफसर दिया जाता है देश के नवजवानों को पढ़ना माता है, इन साथ साल में, 2014 के पहले 500 स्टार्ट अप, इस साथ साल में, 60,000 स्टार्ट अप इस देश में ठाम चाने हैं, यह मेरे देश के युवाणों की ताकत हैं और उसमें यूनीकॉन बन रहे हैं, और यह की यूनीकॉन याने, हजारों करोड की उसकी वेल्यू तय हो जाती है मालने द्रग जी और बहुती कम समय में भारत के उनिकॉन सेंच्वीरी बनाने की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं यह बहुत बड़ा एश्यून हजारों करोड की कंपणी बनने में पहले दस्ता कोन लगी जाते थे आज हमारे नवजवानों की ताकत है सरकार की नीतियों के खारान साल दो साल के अंदर हजारों करोड के कारोबार को उनके आसपास वो देख पा रहे हैं आज मानिये द्रग जी हम स्टार्ट अप्स यूनिकॉंस में इस मामले में दुनिया में टॉप थी में पहुँच गए है कौन ही दुस्तानी होगा जिसको गर्वन ही होगा लेकिन ऐसे समय इस सरकार का अंतविरोध करने की जिनको आदर लग गई है सुबह सुबह सुरू हो जाते है और यहां मैंने देखा हमारे अदिरजन जी कह रहे थे क्या रखा है मोधी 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 करते रहे थो है यही कर रहे है अँगे सोबह सुबह बहते ही शुरू हो जाते है एक पल आप लोग एक पल बोधी के मिला नहीं बिता सकते हैं अरे नोधी तो आपकी प्रार सकती है एक बोल रहे हैं ना कि मानिये मानिया दग जिये चलो बैठिये कुछ लोग देश के नौजवानों को देश के एंटर्परियर्स को देश के वेल्ट क्रीटर्स को उनको डनाने में आनन्द आता है उनको भैवीत करने में आता है उनको गुमरा करने में आता है देश का नौजवान उनकी बाते सुन नहीं रहा है इसके कान देश आगे बढ़ रहा है मानिय दग जी आज जो यूनिकॉन है यही उसमें से कुछ मल्तिनेशनल कंपनिया बनने का सामर तरक में लेकिन कॉंग्रेस में ऐसे लोग बैठे हैं जो कहते हैं जो हमारे उद्यमिये हैं उनके लिए कहते हैं और आपको भी जान करके आफ्षरे होगा क्या कहते हैं वो कहते हैं ये उद्यमी लोग कोरोना वायरस का वेरियंट बताएए क्या होगया हमारे देश के उद्यमी एक वेरियंट है hazır estas किसके लिए बोल रहा है कोई ज़रा आपके अंदर बैठे तो ज़रा बोलो तो से भी यह क्या हो रहा है पार्टी का नुक्षान हो रहा है कॉंग्रेस पार्टी का नुक्षान हो रहा है माने दगी जो इतिहास के सब जो लोग इतिहास से सबक नहीं लेते हैं वो इतिहास में खो जाते हैं मानियत देगी ये मैं इसलिए कह रहा हूं जराज साड़ से साड़ से असी का दाइका उनके सभी प्रमुख लोग उसमें आ जाते हैं जो देश का नितुट्टों करते थे कुछ कालखन की बात कर रहा हूँ, 60 से 80 के दसक में क्या नेरिटिव होता था, कॉंग्रेज के ही सत्ता साथी, कॉंग्रेज के सांस रहकर के सूफ हो गने वाले लोग, ये वोही लोग पंडित नहरुजी की सरकार को और स्रीमत इंद्रा गांधी जी की सरकार को क्या कहते थे, ये तो टाटा बिल्ला की सरकार है, इस सरकार को टाटा बिल्ला चला रहे हैं, 60 से 80 दसक तक यही बाते बोली जाती थी, नहरुजी के लिए बोली जाती थी, इंद्रा जी के लिए बोली जाती थी, और आपने उनके साथ भगीदारी की सत्ता में, लेकिन उनकी आदते भी ल रहे हो कि मैं देख रहा हूं आप इतने नीचे गए हो इतने नीचे गए हो हां मुझे लगता है कि आज कि पंचिंग बैग बदल गया है लेकिन आपकी आदत नहीं बदली है मुझे विश्वास हैं और यहीं लोग सदन में कहने की हिंम्मत करते थे बाहर तो बोलते ही थे गाम होता मिले चुप नहीं रहते थे वो कहते हैं मेकिन इंडिया होई नहीं सकता है बताओ इसमें आनंदारा है को यसा हिंदुस्तान के लिए सोच सकता है क्या कि मेकिन इंडिया होई नहीं सकता है अरे भैं आपको तकलिफ होगे हम आंकर के किसा बोलो देश को को गाली देते हो जी देश के घिलाब क्यों बोलते हो में किन इंडिया फूरी सकता है में किन इंडिया का में जाप उनाया गया और आज देश की युदा शक्ति ने देश के एंटरपरणर ने करके दिखाया है आप मजाग के विशे बन गए हो और मेक इन इंडिया की सफलता आप लोगों को कितना जर्द रे रही है ये मैं बली भाती समझ पा रहा हूँ मानिया देखिए मेक इन इंडिया से कुछ लोगों को तकलीब इस बात के लिए हैं क्योंकि मेक इन इंडिया का मतलब है कमिशन के रास्ते बन मेक इन इंडिया का मतलब है ब्रस्टाचार के रास्ते बन मेक इन इंडिया का मतलब है तीजोरी भरने के रास्ते बन और इसलिए मेकिन इंडिया का ही विरूत करो भारत के लोगों के सामर्थ को नजर अंदाज करने का पाप देश के लगून दमियों के सामर्थ का अपमान देश के युवाओं का अपमान देश की इनोवेटिव चम्ता का अपमान मानिय दग जी देश में इस प्रकार का नकारात्वक्ता का निराशा का वातावरण खुद निराश है खुद सफल नहीं हो पा रहे हैं इसलिए देश को असफल होने करने के जो खेल चल रहे है उसके खिलाब देश का नौजवान बहुत जाग चुका है जागूत हो चुका है मानिय अद्धक जी पहले जो सरकार चलाते दे जो और जिन्नों ने 50 साल तक देश की सरकारे चलाई मेकिन इंडिया को लेकर रूंका कह रहे था सिर्फ डिफेंस सेक्टर को हम देखे तो सारी बाते समझ आती थी वो क्या करते थे चैसे करते थी क्यों करते तो किसके लिए करते थी पहले सालों में क्या होता था नहे श्रीप्मेंट खरीदने के लिए प्रोस्च चलती थी सालों तक चलती थी और जब 통ینल नेड़े होता था तब वह чीज पुरानी हो जाती थी अब बताईए देश का क्या बना आउट अपडेट हो जाती थी और हम पैसे देशे से हमने इन सारी प्रोसेस को सिंप्लिफाई किया है सालों से पैंडिंग डिफेंस सेक्टर के जो इश्यू थे उसको हमने निप्ताने का प्रयास किया पहले किसी भी आजुनिक प पड़ता था जरूरत के समय आपाधाभी में आयुत खरिदा जाता था यह लाओ वो लाओ कौन पुस्ताए भई हो जाए यहां तक की स्पैर पांच के लिए भी हम अन्य देशों पर निर्भर रहे हैं दूसरों पर निर्भर होकर इस देश की सुरक्षा निश्चित नहीं क आप यूवी की ववस्ता होनी चाहिए हमारी अपनी ववस्ता होनी चाहिए रक्षा खेत्र में आत्म निर्भर होना यह राष्ट सेवा का भी बहुत बड़ा काम है और जो मैं देश के नवजवानों को भी आवाहन करता हूं कि आप अपनी केरिये में इस खेत्र को हम ताकत के साथ खड़े होंगे माने दजी इस बजेट में भी हमने जादा से ज़दा रक्षा उपकरान भारत में ही बनाएंगे भारतिये कंपनियों से ही खरी जेंगे यह बजेट में प्रावधान किया है भार चे लाने के रास्तों बंद करने की दिशा में हम कदम बड़ हम एक बड़े डिफेंस एक्ष्पोर्टर बनने का सपना लेकर के चल रहे हैं और मुझे विस्वास हैं यह संकल पर पूरा हो गया मैं जानता हूं कि रक्षा सौधों में कितनी बड़ी ताकतें पहले अच्छे अच्छों को खरीज लेती थी ऐसी ताकतों को मोधी ने चुनोती दिए और इसलिए मोधी पर उनकी नाराजी ने गुसा होना भी बहुत स्वापा भी करें और उनका गुसा प्रगेड़ भी होता रहता है माने देख जी विपक्ष के हमारे सोगे कुछ साथियों ने यहाँ मेंगगाय का मुद्दा भी उठाया अच्छा लगता देश का भी भला होता अगर आपके चिंता तब भी होती जब कॉंग्रेस के नित्रुत्म में यूपिय की सरकार थी यह दर्दू समय भी होना चुए था आप साथ भूल गए हैं मैं जर आपको याद दिलनाना चाहता हूँ कॉंग्रेस सरकार के आखरी पांच सालों में लगबग पूरे कारकाल में देश को डबल दीजिट महंगाई की मार जिलनी पड़ी थी हमारे आने से पहले यह स्थिती थी कॉंग्रेस की नीतियां ऐसी थी कि सरकार खुद मानने लगी थी कि महंगाई उसके नियंतर्ण से बाहा रहा 2011 में ततकानिन वित्त मंत्री जी ने लोगों से बेशर्मी के साथ कह दिया था कि महंगाई कम करने के लिए किसी अलादिन के जादू की उमिद न करें यह आपके नेताओं की और संवेदन सिल्टा हमारे चिदंबरम जी जो कि इन दिनों इकोनोमी पर अखबारों में लेक लिखते हैं जब सरकार में थे तब क्या कहते थे उस समय के नेता क्या कह रहे थे आपके वो कहते थे 2012 में उन्होंने कहा था कि लोगों को 15 रुपिय की पानी की बोतल और 20 रुपिय की आश्क्रीम खरिदे में तकलिब नहीं होती लेकिन गेहूं चावल पर एक रुपिय बढ़ जाए तो बरदास्त नहीं के होता ये आपके नेताओं के बयान याने महंगाई के प्रती कितना असम्वेदन सिल रवया था ये चिंता का कारण है मानियद्दे जी मंगाई देश के सामान्य मानवी से सीधा जुड़ा हुआ मुद्दा है और हमारी सरकार ने NDA सरकार ने पहले दिन से सतर्क और सम्वेदन सिल रह करके इस मसली को बारीकाई से हैंडल करने का प्रयास किया है और इसलिए हमारी सरकार महंगाई नियंत्रन को अपनी वित्तिय पॉलिसी का प्रात्मिक लक्ष बनाया हमने मानियत्द्द जी सो साल में आई इतनी बड़ी महामारी के इस कालखन में भी हमने प्रयास किया कि महंगाई और जरूरी चीजों की किमत आसमान न छुए सामान ने मानवी के लिए सामान ने मानवी के लिए दादा आपके काम की बास है अरे आपके काम की बास है मैंजा लो रहा है आपके काम आएगा थोड़ा बे आगे जाओगा तो आपके काम आएगा महंगाई और जरूरी चीजों की किमत आसमान न छुए सामान ने मानवी के लिए खास कर गरीब के लिए महंगाई बरदाद की सीमा से बाहर न हो और महंगाई को नियंतरण में रखने के लिए हमने क्या किया है ये आँकड़े खुद बता रहे हैं कॉंग्रेस कॉंग्रेस के जहां महंगाई दर डबल डिजिट में थी दस प्रतिशत से जादा थी वहीं 2014 से 2020 के 2014 से 2020 महंगाई पांच प्रतिशत से कम रही है पांच प्रतिशत से कम रही है कोरोना के बावजूद आपको मैं बोलने देना चाहता हूं तो कि आगे आगे मज़ा होने वाली है जरा इंतजार करो आ रहा हूं कोरोना के बावजूद इस साल महंगाई 5.2 प्रतिशत रही है और उसमें भी फूड इंफलेशन तीन प्रतिशत से कम रही है आप अपने समय में वेश्विक परिसितियों की दुहाई देकर पल्ला जार लेते थे वैसे महंगाई पर कॉंग्रेस के राजमें पन्डित नहरू जी ने लाल की लिए से वह जरा आपको मैं बताना चाहता पन्डित नहरू देश के पहले प्रदान मंतरी लाल की लिए से बोल रहे है देखिये आपकी इछा रहती है ने मैं पन्डित जी का नाम मि Hem आज मैं बार बार बोलने वारो मजा निजी आज आपके नेता कहेंगे बजा आ गया मन्यत्र जी पंडित नहरू जी ने लाल किले पर से कहा था और ये उस जमाने में कहा गया था तब ग्लोबलाइजेशन इतना नहीं था नाम महत्र का भी नहीं था उस समय नहरू जी लाल किले से देश को संबोधन करते हुए क्या कह रहे है कभी कभी कोरिया में कोरिया में लड़ाई भी हमें प्रभावित करती है इसके चलते बस्तूओं की किमते बढ़ जाती है इतनेहरू जी बारत के पहले प्रदान मंत्री कभी कभी कोरिया में लड़ाई भी हमें प्रभावित करती है इसके चलते बस्तूओं की किमते बढ़ जाती है और यह हमारे नियंत्रण से भी बहार हो जाती है देश के सामने देश का पहला प्रदान मंत्री हाद उपर कर देता है आगे कहते हैं देखो जी आपके काम की बात है आगे कहते हैं अगर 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 अमेरिका में भी कुछ हो जाता है तो इसका अफर भी वस्तों की किमत पर पड़ता है सोचिए सोचिए तब महेंगाई की समस्या कितनी गंबीर थी कि नहरु जी को लाल किले से देश के सामने हाथ उपर करने पड़े थे नहरु जी ये तब कहा था मानिय तक जी अगर कॉंग्रेट्स सरकार आज सप्ता में होती है क्या देश का नसीब है बेश बज गया लेकिन आज अगर आप होते तो महेंगाई कोराने कोरोना के खाते में जमा करके जार करके निकल जाते हैं आप लोग लेकिन हम बड़ी सम्वेदन जिल्टा के साथ इस समस्या को महत्वपून समझ करके उसके समाधान के लिए पूरी ताकत से काम कर रहे हैं आज दुनिया में अमेरिका और OECD जैसे देशों में अमेरिका और OECD देशों में महेंगाई साथ प्रतिशद है करीब करीब साथ प्रतिशद लेकिन मानिय दग जी हम किसी पर ठीकरा फोड़ करके भाग जाने वालों में से नहीं हैं हम इमानदारी से प्रयास करने वालों में लोग हैं जिम्मेवारी के साथ देश वास्यों के साथ खड़े वेने वाले लोग मानिय दग जी इस सदन में गरीबी कम करने की भी बड़े बड़े आंकड़े दिये गए लिकिन एक बात भूल गए इस देश का गरीब इतना विश्वाजगाती नहीं है कि कोई सरकार उसकी बनाई के काम करे और फूफीर उसको ही सत्ता से बार करे इस देश के गरीब के स्वभाव में नहीं है आपकी ये दुरज़त सा इसलिया आई क्योंकि आपने मान लिया था कि नारे देकर के गरीबों को अपनी चुंगाल में फसाय रखोगे लेकिन गरीब जाग गया गरीब आपको जान गया इस देश का गरीब इतना जागरूत है कि आपको चबवाली सीटों पर सिमेट दिया 44 सिट पे लाकर के रोग दिया कॉंग्रेश 1971 से गरीबी हटाओं के नारे पर चुनाव जीतती रही थी 40 साल बाद गरीबी तो हटी नहीं लेकिन कॉंग्रेश कॉंग्रेश सरकार ने नई परीबाशा दे दी मान्य अद्दक जी देश के नवजवानों ने इन बातों को जानना बहुत जरूरी है और अद्दक जी आप देखिए कि ये डिस्ट्रप्त अब करते हैं कि उनको अंदाज आता है चोट बड़ी गहरी होने वाली है उनको मालूम है उनको मालूम है कि मुसिबत में फसे हैं आज और कुद्रोग बोल करके भाग जाते हैं और जेलना ऐसे वेचारों को पड़ता है मान्य अद्दक जी चालीस साल बाद कॉंग्रे गरीबी तो नहीं अटी लेकिन गरीबों ने कॉंग्रेस को हटा दिया और कॉंग्रेस ने क्या किया मान्य अद्दक जी कॉंग्रेस ने गरीबी की परिभाचा बदल दी 2013 में 2013 में एक ही जटके में उन्होंने कांगज पे कमाल करके 17 करोड गरीब लोगों को अमीर बना दिया कि कैसे हुआ इसकी सचाई देश के युगाओं को पता होना चाहिए मैं आपको उधान देता हूं आपको मालू कहां मारे देश में पहले रेलेबे में फर्स्ट क्लास सेगन डास थर्ड़ास होता था जो फर्स्ट लास होता था एक लाइन लिखी रहती दरवाजी के दी यह इनके तरीके ऐसे ही हैं और उनको लगता है कि वह गरीबी हड़ गई और उन्होंने सारे उसके बेजिक नौंस बदल करके कह दिया है सत्रा करोर गरीब मेगी ने जाएंगे इस प्रकार से आंकड़े बदलने का काम वो करते रहे हैं मान्य अद्धक जी यहां कुछ तात्रीक मुद्व को उठाने की कोशिश की मैंने तो समझने की बहुत कोशिश की शाहिद कोई समझ पाया हो ऐसा तो मुझे अभी कोई मिला नहीं है लेकिन जो को समझ पाया होगा तो मैं समझने के लिए तयार हूँ ऐसे ऐसे कुछ बाते सुनता हूँ तो मन्य दग जी सदन में राष्ट को लेकर बाते हुए ये बाते हरान करने वाली है मैं बेरी बात रखने से पहले एक बात दोहराना चाहता हूँ और मैं कोट कर रहा हूँ ये जानकारी बेहत हैरत में डालने वाली है कि बंगाली, मराथे, गुजराती, तमील, आंद्र, उडिया, असमी, कंडर, मलियाली, सिंधी, पंजाबी, पठान, कश्मीरी, राजपूत, और हिंदुस्तानी बाशा भासी जनता से बसा हुआ विशाल मद्यभाद कैसे सेंकडो वर्सों से अपनी अलग पहचान बनाए हैं इसके बावजूद इन सबके गुंदोष कमोगोष एक से हैं इसकी जानकारी पुरानी परंपरा और अभीलेखों से मिलती हैं साथ ही इस पूरे दोरान वेश पस्ट रूप से ऐसे भारतिये बने रहे जिनकी राष्टिये विरासत एक ही थी और उनकी नैतिक और मानसिक विशेश्टाएं भी समान थी एक कोटेशन है अध्यक्ष महवदय हम भारतियों की इस विशेश्टा को बताते हुए इस कोटेशन में दो सब्दों दौर करने वाले हैं राष्ट्रिय विरासत और ये कोट पंडित महरूजी का है ये बात कही थी नहरूजी ने और अपनी किताब भारत की खोज में है हमारी राष्ट्रिय विरासत एक है हमारे नैतिक और मानसिक विशेश्टाएं एक है क्या बिना राष्ट के ये संभव है इस सदन का ये कहकर भी अपमान किया गया कि हमारे समिधान में राष्ट्र शब्द नहीं आता संभवेधान की प्रस्तावना में लिखा राष्ट्र परने में नाएं ये हो नहीं सकता कॉंग्रेज ये अपमान क्यों कर रही है मैं इस पर बिस्तार्थ अपनी बात रखूँगा मान्यद्ग जी राष्ट कोई सत्ता या सरकार की व्यवस्ता नहीं है मान्यद्ग जी हमारे लिए राष्ट एक जीवित आत्मा है और इससे हजारों साल ते देश वासी जुड़े हुए हैं और जूजते रहे हैं हमारे हाँ विश्णु पुरान में कहा गया है ये किजी बाज़वाले ने नहीं लिखा है विश्णु पुरान में कहा गया है उत्रम यत समुद्रश्य हिमाद रैष्चे विदक्षणं वर्सतत भारतम नाम भारती यत्रसंतती ही यानि समुद्र के उत्तर में और हिमाद रैष्चे दक्षिन में जो देश है उसे भारत कहते हैं तता उनकी संतानों को भारती कहते हैं विश्णु पुरान का ये श्लोक अगर कॉंग्रेस के लोगों को स्विकार ये नहीं है तो मैं एक और कोट इस्तिमाल करूँगा कुछ चीजों सापको अलर्जी हो सकती है मैं कोट कह रहा हूँ एक ख़न आता है मगर इतिहास में विरल ही आता है जब हम पुराने से बाहर निकल कर नए यूग में कदम रखते हैं जब एक यूग समापक हो जाता है जब एक देश की लंबे समय से दबी हुई आत्मा मुक्त होती है ये भी नहरूजी के ही बोल है आखिर किस नेशन की बात नहरूजी कर रहे जी ये नहरूजी कह रहे हैं और मान्य देख जी यहां तमील सेंटिमेंट को आग लगाने की भारिक कोशिश की गई राजनिती के लिए कॉंग्रेस की जो परंपरा अंग्रेजोस के विरासत में आई दित्ती है तोड़ो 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 और राज करो तोड़ो और राज करो बाटो और राज करो लेकिन मैं आज तमील भाषा के महा कवी मान्य देख जी तमील भाषा के महा कवी और स्वतंत्र सेनानी आदर्णिय सुब्रमन्य भारती ने जो लिखा था मैं यहां दोहराना चाहता हूँ तमील भाषी लोग मुझे ख्षमा करे मेरे उच्चारों में कोई गल्ती होतो लेकिन मेरा आदर्णिय भावना में कोई कमी नहीं है सुब्रमन्य भारती जीने कहा था मन्नुम इमय मलै एंगल मलै पन्नरुम उपनित नुलेंगल नुले पार मिशे एधोरू नुल इधु पोले पून निलोर भारत नन्डे घल नाडे पोड रुवोम इक्ते इमक किले इडे इसका भावार्थ जो उपलब्द है वो इस तरह का है सुब्रमन्य भारती जी कहते हैं जो उन्होंने तमील भाषा में कहा है उसको मैं अनुवात जो भाव में जो उपलब्द हुआ है मैं कह रहा हूँ सम्मानित जो सकल विश्व में महिमा जिन की बहुत रही है अमर ग्रंथ से वे सभी हमारे उपनी शदों का देश यही है सुप्रेमिन भारती कह रहे है गाइंगे यस हम सब इसका यह है स्वर्निम देश हमारा यह है स्वर्निम देश हमारा आगे कौन जगत में हम से यह है भारत देश हमारा यह है भारत देश हमारा यह सुप्रम्रनिम भारती जी की कविता का भाव है यह वो संस्कूति है और मैं आज तमिल के समनागरिकों को सल्यूट करना चाहूंगा जब जब हमारे सीडियेस रावत दक्षिन में हेलिकॉप्टर के खस्मात में उनका नीदन हुआ और जब उनका बोड़ी तमिलाणू में हवाडेटले की तरफ ले जाने के लिए रास्ते पर गुजर रहा था मेरे तमिल भाई मेरी तमिल बहने लाखों की संख्या में गंटों तक कतार में खड़ी रही ती रोड़ पर कोई सुतना नहीं संदेश नहीं इंतजार करते खड़ी रही थी और जब जब सिडियेस रावत का बोड़ी वहाँ से निकल रहा था तब हर तमिलवाशी हर तमिलवाशी गवरों के साथ हाद उपा करकर के आंक में आंसू के साथ के ता था वीर बनकटम वीर बनकटम ये मैंरा देश है लेकिन कोंगरेस को हमेसा से इन बातों से नफरत रही है विभाजन कारी मान शिक्ता उनके डिय अने में गुज गयी है अंग्रे चले गए लेकिन बाटो और राज करो ये नीति कॉंग्रेस ने अपना चरित्र बना दिया है और इसलिए ही आज कॉंग्रेस टुकडे टुकडे गैंग की लीडर बन गई है माने सदर्षे माने सदर्षे प्लीज मैंने सभी माने सदर्षे को प्रयाप समय प्रयापसर दिया था जब सदन के नेता बोल रहा है ये अप्रियादित महाचरण आपका ठीक नहीं है ये सदन की करिमा नहीं है जो लोग तंतर की प्रक्रियाद से हमें रोक नहीं पा रहे हैं वो यहां अनुशासन हिंत आ करके हमें रोकने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन इसमें भी विफलता मिलेगी इसमें भी विफलता मिलेगी मान्य अध्यक्ष महोदाय कॉंग्रेस पार्टी का सत्ता में आने की इच्छा ठतम हो चुकी है लेकिन जब कुछ मिलने वाला नहीं है तो कम सकम बिगाड़ तो दो ये फिलोसफी पराच निराशाबादी लेकिन उस मोह में बरबाद करकर के छोड़ेंगे इस मोह में देश में वो बीजबो रहे हैं जो अलगाओं की जड़ों को मजबूत करने वाले सदन में ऐसी बाते हुई कि जिसमें देश के कुछ लोगों को उक्साने का भरपूर प्यास किया गया अगर पिछले साथ साल से कॉंग्रेस के हर कारणा में हर गतिवी दी उसको बारी किसे देखेंगे तो हर चीज को अगर धागे में बात करके देखेंगे तो इनका गेम प्लान क्या है वो बिलकुर समझ में आता है और वो ही मैं आज उनका खुला कर रहा हूँ मानिय अद्ध जी आपका गेम प्लान कोई भी हो मानिय अद्ध जी ऐसे बहुत लोग आए और चले गए लाखों कोशी से की गई अपने स्वार्त मस की गई लेकिन ये देश अजरा अमर है इस देश को कुछ नहीं हो सकता आने वालों को इस प्रगार की कोशिश करने वालों को हमेशा कुछ नहीं कुछ गवाना पड़ा है ये देश एक था स्रेष्ट था ये देश एक है ये देश स्रेष्ट है और स्रेष्ट रहेगा इसी विश्वास के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं माने अदगे माने अदगे यहां कर्तवियों की बात करने पर भी एत्राज जटाया गया है उससे भी कुछ लोगों को पीड़ा हुई है कि देश का प्रधान मंत्री कर्तविय की बात क्यों करता है कर्तविय की चर्चा हो रही है किसी बात को समझ के अबहाव से या बद इरादे से विक्रुती से घर देना विवाद खड़ा कर देना ताकि खुद लाइम लाइट में रहे बहरान हो अच्छानक कॉंग्रेस को अब कर्तविय की बात चुपने लगी है आप लोग अधिर अंजन जी आप बैठी है अरे आप ठी जिन्द्गी बोलते रहा है आपका वही काम है माने दगी माने दगी आप लोग माने दगी आप लोग माने दगी कहते रहते हैं कि मोदी जी नहरू जी का नाम नहीं लेते हैं तो आज मैं आपकी मुराद बराबर पूरी कर रहा हूँ आपकी प्यास बुजा रहा हूँ देखे कर्तवियों के सबन्द में कर्तवियों के सबन्द में करतव्यों के सबंद में नहरुजी ने क्या कहा था जरा मैं आज कोट सुनाता हूं मानिय देजी पंडित नहरुजी देश के प्रधम प्रदान मंत्री उन्होंने क्या कहा था मैं आप से फिर कहता हूं मैं कोट कर रहा हूं मैं आप से फिर कहता हूँ कि आजाद हिंदुस्तान है आजाद हिंदुस्तान की सालगीर हम मनाते हैं लेकिन लेकिन आगया समय सीखो सिखने में काम आएगा तैयरी करो लेकिन आजादी के साथ जिम्मेदारी होती है और करतब ये कोई दूसरे सब्दों में जिम्मेदारी कहते हैं इसलिए कोई समझना हो तो मैं समझा दूँ, करतव्य को दूसरे सब्दों में जिम्मेदारी कहते हैं, अब यह पंडित नहरू का कोड है, मैं आप से फिर कहता हूं कि आजाद इंदुस्तान है, आजाद हिंदुस्तान की साल गिरह हम मनाते हैं, लेकिन आजादी के साथ जिम् जिम्मेदारी करतव्य खाली हुकूमत की नहीं, जिम्मेदारी हर एक आजाद सक्रक्ष की होती है, और अगर आप उस जिम्मेदारी को महसूस नहीं करते, अगर आप समझते नहीं, तब पूरी तोर पर आप आजादी के माने नहीं समझे और आप आजादी को पूरी तोर से बचा नहीं सकते हैं ये करतव्य के लिए देश के प्रधान मंत्री पंडित नहरुजी ने कहा था लेकिन आप उसको भी भूल गए मान्य देगे मैं सदन का ज्यादा समय लेना नहीं चाहता हूँ अब वो भी थक गए हैं मान्य देगे हमारे यहाँ मान्य देगे हमारे यहाँ कहा गया है शन शह हमारे यहाँ कहा गया है शन शह कनस्चैव विद्याम अर्थच साधेत शने नस्ठे कुतो विद्या कने नस्ठे कुतो धनम अर्थात विद्या ग्यान के लिए एक एक पल महत्वपुन होता है संपत्ती संसाधनों के लिए एक एक कन जरूरी होता है एक एक शन बरबाद करके ज्यान हासिल नहीं किया जा सकता और एक एक कन बरबाद किया गया छोटे छोटे संसाधनों का समूछतीत प्रयोग नहीं किया गया तो संसाधन व्यर्थ हो जाते हैं मैं कॉंग्रेस और उसके सयोगय से कहूंगा आप ये मन्थन जरूर कीजिए कि कहीं आप इत्यास के इस महत्वपुन अहम छन को नश्ठ तो नहीं कर रहे हैं मुझे सुनाने के लिए मेरी आलोचना करने के लिए मेरे दल को कोशने के लिए बहुत कुछ है कर सकते हैं आप और आगे भी आगे भी करते रहिए मौकों की कमी नहीं है लेकिन लेकिन आजहादी के अमरित काल का इस समय पच्चोतर वर्स का इस समय भारत की विकास यात्रा में सकारात्मक योगदान का समय है मैं विपस्के और यहाँ पर बैटे विए भी सभी सात्यों से और इस सदन के मात्यम से देश वाच्यों से भी आजहादी के इस अमरित महोचव के परवपर आगरे करता हूं निवेदन करता हूं अपेक्षा करता हूं कि आओ इस आजहादी के अमरित महोचव को हम नए संकल्पों के साथ आत्म निर्भर भारत बनाने के संकल्प के साथ एक जूट होकर हम लग जाए कोशिश करें पिछले 75 साल में जहां जहां कम पड़े हैं उसको पुरा करें और आने वाले 2047 के सताब्दी वर्ष बनाने देश को कैसा बनाना है उसका संकल्प लेकर के आगे बड़े देश के विक अपने जगा पर हैं हम दलगत भावनाओं से उपर उट करके देश की भावनाओं को ले करके जियें चुनाओं के मैदान में जो कुछ करना है करते रहिए लेकिन हम देश हित में आगया आएं इसी एक अपेक्षा को रखता हूँ आजादी के सौ वर्ष जब होंगे ऐसे ही ताकि उनको आगे ले जाने का मन कर देजे हम यही सोचें कि जो समय मिला है उसका हम सदुप्योग करें हमारे स्वर्णी भारत के निर्मान में हम कोई कोताई न बरते हैं पूरे सामर्त के साथ उसमें काम में लगे मन्य अद्धिक जी मैं फिर एक बार राष्ट पती जी के उद्धोदन को धन्यवाद प्रस्ताव को अनुमोदन करता हूं और मैं इस सदन में चर्चा में भाग लेने वाले सभी मान्य साउसदों का भी फिर से एक बार धन्यवाद करते हुए आपने जो अवसर दिया रोका टोका की कोशिश के बावजित भी मैंने सभी को परस करने का प्रयाद किया है बहुत बहुत धन्यवाद